सो, यहाँ पर एक क्वेश्चन है calculate the average and marginal product from the following. तो हमें एवरेज और Marginal Product फाइंड करना है। तो सबसे पहले हमें क्या दे रखा है, Unit of Labour. सो यहाँ पर हम Unit of Labour लिखेंगे कितने, one two three four five six seven, one two three four five six seven. उसके बाद हमें दे रखा है Total Product. तो वन का Total Product है twenty and thirty six, forty eight, fifty six, sixty, sixty and fifty six. और उसके बाद हमें क्या फाइंड करना है, एवरेज और Marginal Product, यानी कि एपी और एमपी। तो एपी फाइंड करने के लिए हमारा फॉर्मूला होता है average equals to TP divide by Q. TP यानी कि टीपी को Unit of Labour से डिवाइड कर देना है। तो ट्वेंटी को वन के साथ डिवाइड किया तो ट्वेंटी, थर्टी सिक्स को टू के साथ किया तो, तो यहाँ पर डिवाइड करने के बाद आ गया एटीन। अभी फोर्टी एट को थ्री के साथ डिवाइड करना है तो यहाँ पर डिवाइड करने के बाद आंसर आ जाएगा सिक्सटीन। फिर फिफ्टी सिक्स को फोर के साथ डिवाइड करना है फोर्टीन, सिक्सटी को फाइव के साथ डिवाइड करना है तो ट्वेल्व आ जाएगा, सिक्सटी को सिक्स के साथ करेंगे तो टेन, फिफ्टी सिक्स को सेवन के साथ करेंगे तो एट। सो, तो चलिए अब सॉल्व करते हैं एमपी यानी कि Marginal Product. और Marginal Product ये देखिए यहाँ पर टीपी ट्वेंटी है, एपी ट्वेंटी है, तो एमपी भी ट्वेंटी होगा। अगर ए टीपी और एपी सेम है तो एमपी भी सेम ही रहेगा। एमपी फाइंड करने के लिए नीचे वाले टीपी को ऊपर वाले टीपी से माइनस करना है, जैसे कि थर्टी सिक्स को ट्वेंटी से के साथ माइनस करना है तो देखिए यहाँ पर मैंने माइनस किया तो सिक्सटीन आ गया। तो इसी तरह बाकी सारे भी, अ, भी सॉल्व करने हैं, जैसे कि, अ, फोर्टी एट से थर्टी सिक्स माइनस किया तो ट्वेल्व आ गया। और सो नेक्स्ट सिक्सटी में से फिफ्टी सिक्स माइनस करेंगे तो फोर, और फिफ्टी सिक्स में से सिक्सटी करेंगे माइनस फोर, ऐसे ये, अ, ज़ीरो आ गया। So, so thank you for watching my video. So इस मेथड से हम एवरेज और Marginal Product सॉल्व कर सकते हैं। So thanks for watching, bye bye.